जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि यह दिन भगवान कृष्ण जी की कृपा प्राप्त करने के लिए सबसे अच्छा दिन होता है। अगर आप इस दिन कुछ आसान उपाय करते हैं तो आपका बुरा भाग्य बदल जाएगा और आपको भगवान श्री कृष्ण जी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको तुलसी से करने वाले कुछ खास उपायों के बारे में बताएंगे, जिन्हें आप अगर करेंगे तो आपके घर परिवार में सुख समृद्धि आएगी और आपके जीवन की सभी परेशानियों का अंत हो जाएगा। इसके साथ ही आपका घर परिवार खुशहाल बनेगा। दोस्तों, जन्माष्टमी पर लोग भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए अनेक उपाय करते हैं। इस दिन भगवान श्री कृष्ण को अनेक चीज़ों का भोग लगाया जाता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के मंदिरों में जन्माष्टमी के दिन फूलों और लाइट से सजाया जाता है। आपको बता दें कि भगवान श्री कृष्ण को तुलसी अत्यधिक प्रिय है। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को बहुत ही पवित्र माना गया है। आपको हर घर में तुलसी का पौधा अवश्य देखने को मिलेगा। भगवान श्री कृष्ण की पूजा में तुलसी का विशेष महत्व होता है, इसलिए जन्माष्टमी पर आप तुलसी के पौधे के सामने गाय के घी का दीपक जरूर जलाएं। इसके साथ ही ओम वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप अवश्य करें। इसके बाद आप तुलसी की ग्यारह परिक्रमा करें। यदि आप यह उपाय करते हैं तो इससे आपके घर परिवार में सुख शांति का वास होगा और आपके जीवन में चली आ रही सभी समस्याएं दूर होंगी और आपके जीवन में किसी भी प्रकार का संकट नहीं आएगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भगवान श्री कृष्ण को पीताम्बरधारी भी कहा जाता है, जिसका मतलब होता है कि पीले रंग के वस्त्र धारण करने वाला। अगर आप जन्माष्टमी पर पीले रंग के वस्त्र, पीले रंग के फूल और पीले रंग का भोग भगवान श्री कृष्ण जी को अर्पित करते हैं और इसके बाद इन सभी चीज़ों को किसी निर्धन या ज़रूरतमंद को दान करते हैं तो इससे आपको भगवान श्री कृष्ण जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और आपके जीवन में खुशियाँ आती हैं। अगर आपके घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, गृह क्लेश बनी रहती है, हर वक्त क्लेश बना रहता है, तो आप जन्माष्टमी के दिन तुलसी के पौधे के आगे घी का दीपक जलाएं। अगर आपकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं रहती है तो आप जन्माष्टमी पर भगवान कृष्ण का तुलसी के पत्ते डालकर भगवान जी को स्नान कराएं।
पंचामृत में
इस उपाय को करने से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो जाएगी। अगर आप नौकरी के लिए परेशान हैं या आपके व्यापार में बरकत नहीं हो रही है तो आप जन्माष्टमी के दिन तुलसी के पौधे पर एक लाल चुनरी उड़ाएं। ऐसा करने से आपकी नौकरी और कारोबार की समस्या दूर हो जाएगी।
अगर आप सभी प्रकार की परेशानियों से मुक्त होना चाहते हैं तो आप जन्माष्टमी की सुबह अपने घर पर तुलसी का पौधा अवश्य लगाएं। ऐसा करने से आपके जीवन की समस्त समस्याओं का अंत होता है और जीवन में सुख शांति की प्राप्ति होती है। जिन लोगों को संतान सुख की प्राप्ति नहीं है या जो लोग पुत्र प्राप्ति करना चाहते हैं या जिनके बच्चे बहुत ज़्यादा जिद्दी हैं और अपने माँ बाप का कहना नहीं मानते हैं, तो आप जन्माष्टमी के दिन एक तुलसी का पत्ता भगवान श्री कृष्ण के चरणों में अवश्य अर्पित करें। ऐसा करने से आपको जल्द ही संतान सुख मिलेगा और आपका बच्चा आपका कहना भी मानने लगेगा। अगर आपका धन कहीं फंसा हुआ है या आपने किसी को पैसा दिया है और वह आपको वापस नहीं कर रहा है, तो आप जन्माष्टमी के दिन तुलसी के पौधे को किसी मंदिर में दान कर दें। ऐसा करने से आपका पैसा वापस मिल जाएगा। अगर आपकी कन्या का विवाह नहीं हो रहा है और उसके विवाह में बाधा आ रही है, तो आप जन्माष्टमी के दिन तुलसी का पौधा लगाकर उसे नियमित रूप से जल दें। ऐसा करने से आपकी कन्या का विवाह शीघ्र हो जाएगा और उसकी विवाह में जो भी बाधा आ रही होगी वह शीघ्र ही दूर हो जाएगी। अगर आप घर के सभी लोगों के बीच में प्रेम बढ़ाना चाहते हैं तो जन्माष्टमी के दिन तुलसी का पौधा घर के किचन में लगाकर उसकी नियमित रूप से देखभाल करें। ऐसा करने से आपके घर के सभी सदस्यों के बीच में प्रेम बढ़ने लगेगा। जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा से पहले आप तुलसी जी का आवाहन अवश्य करें और इसके लिए आप ओम तुलसी नमः मंत्र का जाप अवश्य करें। ऐसा करने से आपको भगवान श्री कृष्ण के साथ साथ माता तुलसी जी का भी आशीर्वाद मिलेगा। अगर आप कड़ी मेहनत करते हैं और आपको उसका पूरा फल नहीं मिलता है तो जन्माष्टमी के दिन तुलसी का एक पत्ता भगवान श्री कृष्ण जी के चरणों में रखकर पूजा करें और रात भर उसे वहीं रहने दें और सुबह के समय उस तुलसी के पत्ते को उठाकर अपने पर्स में रख लें। ऐसा करने से आपके पर्स में कभी भी पैसों की कमी नहीं रहेगी। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।